अज़ येस मैंने इसलाम कबूल किया है अश्दु आल्ला इलाह इलाला वा श्दु आल्ला मौ अस्वालेकुम एवरिवान बिस्म आल्ला इरहमान इरहीम आज का जो वीडियो का टॉपिक है ना इस टॉपिक के उपर तो मतलब दो साल से लोग बेट कर रहे हैं हम वेरी वेरी आज आपके लिए इस चीज का खुलासा जरूर कर देगा मैंने पहले भी सोचा था इस चीज का खुलासा करने का बट नहीं कर पाया बट इंशाल्ला आज ये वीडियो में आपको फुल आन क्लियर हो जाएगा हर चीज के बारे में कि मेरा मजब क्या है सारे लोग यही पू आना हमने इसलामिक वीडियोजज बनाना सटरे ही वीडियोज के लिए ऊतर स्ठाट ही पैसो के लिए Québec मैं सच कह रहा हूँ और YouTube पर जितने भी आप Islamic reaction वाले channels देखोगे जो भी देखोगे ना सारे की सारे पैसो के लिए व्यूस के लिए ही वीडियोज बनाती है because Islamic public Muslim public is the loyal public in the world because Muslim public आईगी दौड़के भग के आईगी YouTube पर और वीडियोज देखेगी आपकी और यह बिलकुल सही बात है और चाहे Instagram पर लगा लो चाहे कहीं भी लगा लो बट आपको ना इस चीज़ पर खुशी होनी चाहिए क्यों होनी चाहिए वो मुत से पूछ आपको खुशी इसलिए होनी चाहिए because क्योंकि चाहे जो non-Muslim है जो YouTuber non-Muslim है वो उसकी जो audience है ना वो भी non-Muslim होगी correct अभी जब उसकी audience non-Muslim होगी तो पहगाम किसका पहुँच रहा है उनके तरफ अल्ला का पहगाम यही तो काम है हमारा मुहम्मत स्लिए लिए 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 क्या बोला था दो साल से लगातार इसलाम के बारे में research करें यह हमारा third year है and मैं आपके एक चीज़ बताना चाहता हूँ starting में मैं बहुत ज़्यादा pressurized feel करता था जब लोग comments में करते थे थे आप इसलाम कबूल करो आप इसलाम कबूल करो मैं बोलता था है यह लोग मुझे ऐसा क्यू बोल रहे है and लोग ऐसे क्यू कर रहे है मतलब मेरी मर्जीना मैं कुछ भी करो दीसे कुछसी आप सब को पता होगा दो तरह की हदीसे होती है दीसे कुछसी मतलब जो अल्ला की तरफ से directly उनके बंदों के लिए होती है हमारे लिए इनसानों के लिए उनकी एक रहदीसे कुछसी है जो मुझे बहुत अच्छी लगती है अज़ टाला फरमाते है ऐ बनी आदम, ऐ आदम की उलाद मैं तुम से प्यार करता हूँ तुम भी मुझ से प्यार करो बहाई, यह जो लाईन है ना यह लाईन, यह लाईन है बतल्ल região मना वाइबरेशन पैदा कर लेती है यह आर ल्लम से प्यार करते है तो हम लLTI से क्यों नी प्यार करते है अग दूसरी बात है लिए आ उनसे भी प्यार करते है जो अल्ला को जानते भी नहीं है जो अल्ला के बारे में मानते भी नहीं है जो नमाज नहीं पढ़ते है जो बतों की अबादत करते है जो जीसस क्राइस्ट को मानते है जो दूसरे खुदाओं को मानते है अल्ला ताला उन्हें भी प्यार करते है اللہ تعالیٰ उन्हें भी कह रहे है एए बनी आदम मैं तुमसे प्यार करता हूँ तुमसे प्यार करो विस सबसे था इंपॉर्टन सवाल कि भाई आपने इसलाम कबूल किया है या नहीं किया राइट ये जो वर्ड है ना कुलब में फेस करने की मेरी हिम्मत नहीं थी भई, सच कह रहा हूँ, ना ही पेरेंट्स को, ना ही किसी और को, बट हमारे दिल में इमान है, आप सब को दिखता होगा, वीडियो में अगर जब हम बोलते हैं, या जो भी करते हैं, बट मैं आपको सच कह रहा हूँ, दिल ने तो मैं बट चीजाँ कि मैंने इसराम कबूल किया shit, और आप थोड़ा सा guess करो, इस चीजा कुम करो, मैं चाहता हूं कि आप guess करो, क्योगि जब इनसान के दिल में इमान होता है, वो इनसान के चेहरे पह दिखना start हो जाता है, तो मैं ये चाहता हُूँ कि अगर आप मेरे subscriber हो, अ ये comment section में जरूर बताना है क्योंकि मुझे जानना है कि ये कब हुई थी और क्योंकि मैं next video में बताने वाला हूँ मेरी पूरी story कि how I accepted Islam और कब किया था accept और कैसे किया था and ये सारी चीज़े मैं आपको बताने वाला हूँ next video में जो कल आएगी for sure but ये चीज़ आप जरूर बताइए मुझे कि आपको क्या लगता है कि कब आपको मेरे दिल में इमान दिखा था आपको मेरी बातों से इमान दिखा था ये मैं जरूर वेट करूँ आपके comments जरूर पढ़ने वाला हूँ मैं ठीए जीज़ You know why I love Islam so much बुलाए कि इज़त करे तो वो लोग ऐसे तनके चलने लग जाते हैं ऐसे भाई मैं कौन हूँ बता नहीं महाराजा हो गया बता नहीं यहां का ये पूरा देश मेरा है ये पुरी दुनिया मेरी है मैं ही इसका दाता हूँ इसे करते हैं लोग बत हमारे रसूल अल्ला मुहम्म्मद ﷺ जिनको फरिष्टे तक ऐसे मतलब उनको सलाम ठोकते थे मतलब आप सोचो फरिष्टे रसूल अल्ला मुहम्मद ﷺ को सलाम ठोकते थे बत रसूल अल्ला फिर भी अपने कंदे जुका के चलते थे down to earth थे, हमेशा down to earth रहते थे मतलब आप उनकी जिंदगी देखो यार उनकी जिंदगी से कितना कुछ सीखने मिलता है as a husband, as a father, as a अबादत गुजार as a best person in the world, as a best अखलाक भाई, क्या नहीं था उनमें, भाई, क्या नहीं था आप एक चीज़ का नाम लो, वो उनमें था he is the role model and आजकल अगर हर एक इनसान उनकी बताई हुई चीज़ों के उपर अमल करके चले अपनी जिंदगी गुजारे Islam is not a religion, it's not a religion it's the way of life, life जीने का the best तरीका आपको Islam से पता चलते है और कहीं से पता नहीं चले का लोग बोलते हैं आइर के islam में बहुत कठर पनती है पांच टाइम नमाज पढ़नी पती है यार मैंने पांच टाइम नमाज पढ़ता हूं डेली, अलहमदुलिल्छ पांच टाइम नमाज पढ़ता हूँ और नमाज पढ़ने से मैं कितने सारे गुनाहों से बचा हूँ मुझे पता है मुझे पता है भाई कितने सारे गुनाहों से मैं बचा हूँ और उसके साथ साथ इसलाम में सामने वाले की रिस्पेक्ट करना सामने वाले को अच्छे से उससे बात करना अच्छा अखलाक रखना उसका दिल नहीं दुखाना ये भी अपने दिमाग में रखना और अगर गलती से कोई गुना हो भी गया तो अपने दिमाग में इतना वजन रहता है कि जिसकी कोई हद नी है भाई इतना जादा वो हो गया हूं मैं मैं 360 डिगरी चेंज हो गया हूं and yes मैंने इसलाम कबोल किया है अश्यदु आल्ला इलाह इल्ला वाश्यदु आल्ला मुहम्द अब्दू मैंने इसलाम कबोल किया है किया है yes I'm a Muslim and अभी अगर आपको ये जानना है कि मैंने कब किया और कब से तो ये एक थोड़ी सी अच्छी स्टोरी है ये आपको ऐसे इत्मिनान से बताऊंगा मैं इंशाल्ला and उस चीश के लिए आप थोड़ा सा सबर करें कल तक नहीं तो परसों तक ठीके जी आपके लिए वीडियो जरूर आएगी और ये वीडियो को हम यहीं पर बंद करते हैं बाहर थे इसलिए मैंको लगा टाइम पर घर पर पहुंच जाएंगे and इफ्तार हो चुकी है मैंने पानी से इफ्तार किया है खजूर से नहीं किया सुननत घर पर जाके ठोकेंगे अभी पूरा अच्छे से खाईएंगे अपनी दुआओं में याद रखना अच्छी दुआएं देना कमेंट सेक्शन में और हमें ऐसे ही प्यार देते रहें हमें दुआएं देते रहें और आपके लिए भी हम दुआ करेंगे बहुत सारा प्यार होता है मैं सच कहा रहा हूँ में चब लोग कॉल भी करते हैं ना काम के लिए भी तो वो लोग इतना प्यार गते हैं जिसकी कोई हद नहीं है सच कहा रहा हूँ बहुत अच्छा लगता है So thank you so much.